दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश। मैं हूं Devesh. दोस्तों आज हम वीडियो की शुरुआत में ही श्री चार्ट महालक्ष्मी जी के दर्शन इसलिए करते हैं भाई साहब कि आप देख लीजिए मार्केट भाई साहब कहाँ पहुंच गया है, 18,300 के पार खड़ा हुआ है। आपको दोस्तों याद होगा जब मार्केट नीचे था 17,000 के लेवल पर, 16,800 के लेवल पर, तब किसी को नहीं खरीदना था। और इसी चैनल पर हम एक बार नहीं बार बार हजार बार चर्चा किए थे कि अच्छा माल सस्ते दाम पर लेने का अगर मौका है तो यही है, यही है। तब भाई साहब कोई ले नहीं रहा था, तब भाई साहब सबको बेचना था, और आज देखिए सबको खरीदना है। यहाँ भाई साहब डर का माहौल था, यहाँ भाई साहब लालच का माहौल है। हमारे सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, हम लोग डर खरीदते हैं और लालच बेचते हैं। ये बात आपको पता है, निफ्टी पे हम चर्चा कर चुके हैं। लेकिन ध्यान दीजिए, आज आप अपने अपने पोर्टफोलियो में देख लीजिए भाई साहब, जब मार्केट में अच्छा माहौल आता है तो हर अच्छा स्टॉक परफॉर्म करता है, हर क्वालिटी स्टॉक परफॉर्म करता है। मतलब क्या करना है आपको, नीचे जब मार्केट में गिरावट आएगी अगली बार, तो आपने अच्छा माल सस्ते दाम पर एक नहीं दो दो तीन तीन चार चार जितने हाथ मिले खरीद के शांति से बैठिए। करना है तो श्री महालक्ष्मी जी का भजन कीजिए, शांति से बैठेंगे जबरदस्त पैसा बनेगा। और अगर आप उछलेंगे कूदेंगे तो ध्यान रखिएगा, कहावत है आधी छोड़ पूरी को धावे, आधी मिले ना पूरी पावे। बचपन में आपने कहानी पढ़ी होगी भाई साहब कि कुत्ते के मुंह में आधी रोटी थी और सामने वाले कुत्ते से आधी रोटी छीनने के चक्कर में उसने मुंह की रोटी नदी में गिरा दी थी। इसलिए आपको परेशान नहीं होना है, अच्छी कंपनियां पसंद कर लीजिए और नीचे खरीदना है। लालच कभी भी कभी भी नहीं खरीदना है, लालच बेचा जाता है, बेचा जाता है, ध्यान रखिएगा। दोस्तों खबरें तो हम वैसे रोजाना पढ़ते हैं, लेकिन भाई साहब कुछ खबरें ऐसी होती हैं जिनको पढ़ के और समझ के भाई साहब दिल खुश हो जाता है, क्योंकि नई बात की जाती है उनमें। वैसा ही घटनाक्रम देखिए दोस्तों, वैसा ही एक घटनाक्रम देखिए दोस्तों, आप में से जो लोग आर्मी से ताल्लुक रखते हैं वो इस बात से पूरी तरह से सहमत होंगे कि आर्मी में क्या होता है, बहुत ही स्टीप कर्व होता है भाई साहब। मतलब नीचे सैनिक ज्यादा होते हैं और ऊपर जैसे जैसे प्रमोशन होता है वैसे वैसे बहुत कम लोगों का, बहुत कम ऑफिसर्स का प्रमोशन होता है। ऊपर एक जो टॉप पर लीडर होता है, जनरल होता है, वो बैठता है। तो होता क्या है, प्रमोशन प्राप्त करना आर्मी में बहुत कठिन है। इसका परिणाम क्या है कि जो कोई भी लीडर इस लेवल पे पहुंच जाता है उसको लगता है डर कि अरे यार हम जो है बड़ी मुश्किल से चढ़ के यहां तक तो आ गए, अब हमें इतनी यात्रा और तय करनी है, बड़ी मुश्किल से हो पाई है, थोड़ा और ईश्वर कृपा कर दे, फेवरेबल सिनेरियो बन जाए तो हमारा ये वाला प्रमोशन भी हो जाए। तो होता क्या है, जब वो इस लेवल पे पहुंचते हैं तो वो रिस्क अवर्स हो जाते हैं, वो क्या है, खतरे से बचने लगते हैं और वो कहते हैं यार टाइम पास हो जाए और अगले एक दो साल में हम जो है आर्मी की टॉप पोजीशंस पर प्रमोशन प्राप्त कर लें। तो भैया वो क्या करते हैं, आतंकियों के खिलाफ एक्शन नहीं लेते, एक डेढ़ साल उनको मिलता है कमांडर्स को और वो कहते हैं भगवान की दया से बस ये टाइम बीत जाए, प्रमोशन आगे का मिल जाए, टेंशन खत्म। लेकिन इसमें जो है नुकसान किसको होता है? नुकसान होता है इसमें India को, क्योंकि उस दौरान ये लोग भारत विरोधी एक्टिविटी को रोकने के लिए प्रभावी कदम नहीं उठाते। इसमें हम इनको कोई दोष नहीं दे रहे, हम तो ये ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर की खामी है ये कि भैया जी आप प्रमोशन में शांति को महत्व क्यों देते हो कि भैया शांति रहे, रादर देन इससे बेहतर होगा कि आप एक्शन को तरजीहत दीजिए कि भाई साहब आपने इस लेवल पे कौन सा एक्शन लिया जो कि आतंकियों के खिलाफ अनोखा था, प्रभावशील था, और यदि वो कदम बेहतरीन हुआ तभी हम आपको ऊपर का प्रमोशन देंगे, नहीं तो प्रमोशन नहीं होगा। पॉइंट ये है कि अप्रोच बदल दी है भारत सरकार ने। अब अब जो है शांति की स्थापना जो है उद्देश्य नहीं है, मेन चीज है कि आपने क्या एक्शन लिया, आपके एक्शन का देश को क्या लाभ हुआ, उसके अनुसार प्रमोशन का निर्णय होगा। तो आप देख लीजिए वही लीडर्स हैं, वैसे ही लीडर्स भविष्य में भी आएंगे, लेकिन उनकी अप्रोच बदल गई। अब भाई साहब अभी तक वो टाइम पास करते थे भाई साहब टॉप पोजीशन पे, लेकिन अब वो टाइम पास नहीं करेंगे, अब भाई साहब वो टाइमली एक्शन लेंगे। और, और दोस्तों एक कदम आपको छोटा लग सकता है, लेकिन इसका परिणाम देखने को मिलेगा आपको आतंकी घटनाओं में आने वाली भविष्य में गिरावटों में, Pakistan के दांत खट्टे करने में, हमारी राष्ट्रीय सुरक्षा मजबूत होने में। तो बहुत बढ़िया कदम है, लागू होना चाहिए। इसी तरह दोस्तों रोजाना सुबह और शाम हम आपकी सेवा में छह महत्वपूर्ण खबरों का मजेदार एनालिसिस लेकर आते हैं, इसलिए आप हमारे चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हमारे वीडियो आप तक रेगुलरली पहुंचते रहें। अब दोस्तों आप लोगों ने सुना है कि खिसियानी बिल्ली खंबा नोचती है। अब आप देख लीजिए भैया वही होते हुए शिवसेना को भाई साहब कुछ नहीं मिल रहा है, तो भैया अब जो है Sharad Pawar हैज failed ऐसा कहने लगे। ये बात दोस्तों हम आज से नहीं कई बार कह चुके हैं कि Sharad Pawar साहब के खिलाफ खेलना, इनके खिलाफ बयानबाजी करना मतलब आप अपने पैर पर कुल्हाड़ी मार रहे हो। सब छोड़ दो आप। स्वयं Modi साहब, स्वयं अमित शाह साहब जो है पवार साहब को टारगेट करने से बचते हैं बचते हैं। लेकिन ये भैया आ बैल मुझे मार, जिनको उम्मीद ये है कि ये Sharad Pawar को फेलियर बता के Sharad Pawar साहब को मजबूर कर देंगे ज्यादा सीट्स के लिए। अरे भैया जी, आपको सीट्स ना मिलेंगी अगले असेंबली और लोकसभा के चुनाव में। ऐसी गालियां दे के आप और जो है जले पे नमक छिड़क रहे हो उनके। उनके पास भाई साहब सारे पत्ते होते हैं हमेशा हमेशा। वो भैया जी यहाँ नहीं तो कहीं और काट देंगे। भाई साहब हमने तो Sharad Pawar साहब की स्ट्रेटजी देखी है भाई साहब 25-30 सालों से। वो आज कोई काम करें भाई साहब तो उसके पीछे 5 सालों की स्ट्रेटजी होती है। इसलिए आज वो क्यों कर रहे हैं, 5 साल बाद क्या प्रभाव पड़ेगा ये इन्हीं को पता है। और रही बात उद्धव ठाकरे की, तो भैया जी उनका ये जो कदम है सामना में उन्होंने कहा है कि Sharad Pawar फेल हो गए हैं, ये दर्शाता है कि विनाश काले विपरीत बुद्धि बिल्कुल सही कहा गया है। इसी बीच दोस्तों आप देख लीजिए, दो देश बने थे भारत को तोड़ के कि भाई साहब हम धरती पर जन्नत बनाएंगे भारत से अलग होके। देखिए जन्नत तो नहीं बनी, लेकिन IMF के दरवाजे पर दोनों खड़े हैं, दोनों खड़े हैं और IMF दोनों में लाते फटकार रहा है। IMF का कहना है बांग्लादेश से भैया जी कि, तो आ, कि आपका जो फॉरेक्स है वो 6 सालों के न्यूनतम स्तर पर है और इसमें गिरावट होती रहेगी क्योंकि इसकी रिकवरी के कोई संकेत नहीं दिख रहे हैं। ये हालत है दोस्तों बांग्लादेश की, और इसके बावजूद ये देश भारत को कोसते रहते हैं, जैसे भैया इन्होंने अलग हो गए बहुत बड़े झंडे गाड़ लिए हों। अरे भैया जी दरवाजे पर मत्थे पीट, अरे भाई साहब आप दुनिया के हर दरवाजे पर मत्थे पीटते रहो। अरे भैया जी इनको एक बात समझ में ना तो आई है ना कभी आएगी, जब तक ये श्री महालक्ष्मी जी के शरण में मत्था नहीं टेकेंगे तब तक ये भाई साहब दुनिया की दर दर की ठोकरें खाएंगे। हर दरवाजे पर इनको मत्था टेकना पड़ेगा। इनका कल्याण होगा केवल केवल महालक्ष्मी जी की शरण में आने से। जितने जल्दी होगा उतने जल्दी कल्याण होगा, नहीं तो भाई साहब बर्बादी तो हो ही रही है सामने आपके। इसी बीच दोस्तों डेट आ गई है भाई साहब, 14 तारीख को, 14 मई को है वोटिंग। कहाँ पे? Turkey में भाई साहब। और एर्दोगन के खिलाफ भाई साहब यूनाइटेड अपोजिशन है, जो भारत में बात चल रही है खड़ा करने की, वो भैया एर्दोगन के खिलाफ खड़ा हो गया है। और भैया वहां पर महंगाई है बहुत ज्यादा, जनता की हालत जो है विपरीत हो रखी है। परिणाम स्वरूप आज तक के इतिहास में सबसे ज्यादा कमजोर स्थिति है। और कई सारे जो ओपिनियन पोल्स आ रहे हैं उसमें बताया जा रहा है कि इस बार तो भैया जी लुटिया डूब जाएगी, जबकि भाई साहब पूरी मीडिया लगी हुई है इनके सपोर्ट में प्रचार प्रसार करने में। लेकिन भाई साहब इनके हारने की संभावना सबसे ज्यादा प्रबल कभी थी तो वो अभी है, अभी है। आपका क्या मत है, एट्रोजन साहब इस बार हार रहे हैं या नहीं? अपने विचार इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइएगा। अब दोस्तों आप देख लीजिए, यूक्रेन युद्ध जो चल रहा है उसको जल्दी ही भाई साहब दो साल हो जाएंगे पूरे, लेकिन भाई साहब अब जाके यूरोप को समझ में आ रहा है क्या कि भाई साहब चीन ही रूस को हथियार सप्लाई कर रहा है, चाइनीज कंपनियां ही इक्विपमेंट सप्लाई कर रही हैं जिससे रूसी हथियार काम कर रहे हैं। तो भैया अब यूरोपियन यूनियन ने निर्णय लिया है कि भैया हम चाइनीज कंपनियों को टारगेट करेंगे, उन पे सैंक्शंस लगाएंगे। मतलब भैया जी सो रहे थे क्या अभी तक, क्या कर रहे थे अभी तक? इतना सब बर्बादी करवा दी यूक्रेन की, पूरे पहाड़ को मैदान बना दिया आपने यूक्रेन में। अब जो है आप प्रतिबंध लगा रहे हो, अब क्या बोल रहे हैं? बोले हम सोचेंगे, वी आर प्लानिंग. ऐसे ही करते रहो तो भैया जी आपकी जो हार है उसको कोई नहीं रोक सकता भाई साहब। युद्ध ऐसे लड़े जाते हैं, आप बताओ भाई साहब। फिर भी देर से ही सही, हम तो कहते हैं कर तो दो भाई साहब, काहे टेंशन लेते हो, बाद में रिवाइज कर देना, फटाफट लो लगाओ प्रतिबंध, बाद में रिव्यू करो, बाद में जरूरत पड़े तो बाद में जरूरत पड़े तो पीछे हट जाओ, लेकिन लगाओ पहले तो सोचो, बाद में फर्स्ट फायर देन थिंक. अब दोस्तों आप देख लीजिए, ये मैडम हैं, इनको दुनिया भर में जाना जाता है भाई साहब। ये Pakistan की बहुत बड़ी ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं, हैं पाकिस्तानी, लिखती Pakistan में है लेकिन बैठी लंदन में है। अरे भैया क्या होगा लंदन में लिखने से, और लंदन में भी लिख रही हैं भारतीय अखबारों में, मतलब पाकिस्तानी अखबारों में इनकी कोई पूछ नहीं है। इसके बावजूद लिख क्या रही हैं, बोले बिलावल भुट्टो की परफॉर्मेंस आउटस्टैंडिंग थी। कौन सी परफॉर्मेंस दी आपने ये बताओ? गिनती के इन्होंने दो इंटरव्यू दिए और दोनों अपने जो है पिट्ठुओं को दिए, एक राजदीप सरदेसाई को दिया, दूसरा सुहासिनी हैदर को दिया। दोनों ये इंटरव्यू और भाई साहब खाते भारत का है, बजाते Pakistan का है। उनको चुन के इंटरव्यू दिए और बोले बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी है। Rawalpindi बोले खुश है, वो Rawalpindi इतना खुश है कि Imran Khan के बाद इनका नंबर आएगा। अरे उनको भैया कठपुतली चाहिए, इतनी सी बात है। उनको ऐसा आदमी चाहिए जो ना बोले ना चाले, सिर्फ उनकी उंगलियों पे नाचता रहे। तो भैया Imran Khan हो बिलावल भुट्टो हो, करना इनको एक ही काम है, गाली खाना है इनको। ये एक ही काम है Pakistan में प्रधानमंत्री का कि भैया पांच साल तक तो आपका शासन चलेगा नहीं, उसके पहले जितनी गालियां खा सकते हो खा लो और निकल लो पतली गली से। गाली खाने के काम के लिए इनको चुना है, चुन लो भाई साहब। लेकिन हमारी मीडिया में आप क्यों ये रायता फैला रही हो भाई साहब की बहुत अच्छी परफॉर्मेंस है। अरे भैया जी जयशंकर साहब ने हम लोगों के मन की बात कही तो क्या बोलती हैं कि बोले जयशंकर का मेल्ट डाउन हो गया, जयशंकर मोमबत्ती की तरह पिघल गए। हमने कहा मैडम ऐसी ही बातें लिखनी है तो आप डॉन में लिखो ना, पाकिस्तानी अखबार में। पॉइंट क्या है भाई साहब कि भारत में इसलिए लिख रही हैं क्योंकि भारत में भी लेफ्ट लिबरल लोग बैठे हुए हैं जिनको कल तक Imran Khan में भविष्य दिखता था, आज उनको बिलावल भुट्टो में भविष्य दिखना चाहिए।
Bilawal भुट्टो की बड़ाई करें भारतीय लेफ्ट लिबरल लोग, यही प्रयास किया जा रहा है भाई साहब इस पूरे प्रोपेगेंडा में। अब दोस्तों आप में से जो शेयर मार्केट में शुरुआत कर रहे हैं तो सीख लीजिए टेक्निकल एनालिसिस और फंडामेंटल एनालिसिस की दो कलाएं। ये कलाएं नहीं काबिलियत है, शेयर मार्केट में पैसा कमाने में आपकी मददगार साबित होंगी। साथ में शेयर मार्केट की गिरावट हो या शेयर मार्केट एक ही लेवल पे हो, दोनों ही स्थिति में पैसा बनाती है आचार्य चाणक्य की हेजिंग स्ट्रेटजी जो हमने पढ़ाई है आत्मनिर्भर फ्यूचर्स एंड आत्मनिर्भर ऑप्शन कोर्स के माध्यम से। तीनों में से जो कोर्स आपको ज्वाइन करना है लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, क्लिक करके अपना पसंदीदा कोर्स ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।